Hey guys, welcome back to another video. So guys, इस वीडियो में आज हम करने वाले हैं MCQs on Pradhan Mantri Awas Yojana, जो कि एक सेंट्रल स्पॉन्सर स्कीम के अंदर आपको मेंशन की गई है, jkssb Panchayat Secretary का जो सिलेबस है उसके अंदर। तो इस वीडियो में आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं MCQs का सेशन, और कुछ MCQs ज़्यादा नहीं है, बहुत थोड़े से ही कम MCQs मैंने रखे हैं ताकि चीज़ें क्लियर हो सकें। तो गाइस, इस स्कीम्स के रिलेटेड आपको कुछ भी करंट से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। करंट इवेंट से कुछ जो चीज़ें, कुछ भी इवेंट से रिलेटेड होंगी इस चीज़ के रिलेटेड, तो आपको ज़रूर पूछी जाएंगी। स्कीम्स के रिलेटेड कुछ भी ऐसी चीज़ें होंगी तो आपने ध्यान रखना है, करंट में देखना है कि क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व हो रही हैं। जो भी इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन कीजिएगा। तो डिफरेंट डिफरेंट सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म ज्वाइन करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और jkssb Panchayat Secretary VLW का पूरा जितना कोर्स है, Reasoning का, मैथमेटिक्स का, GK का, इंग्लिश का, वो आपको सारा का सारा को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट मिल जाएंगी। तो चलिए फिर करते हैं एमसीक्यू स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट किए। तो मैं आ गया हूँ अपनी स्क्रीन पर। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से इसका आंसर मार्क कीजिएगा। अगर आपको पता है तो आप इस चीज़ का आंसर मार्क कर सकते हैं। हो रहा कि which state या फिर UT approves 2 lakh interest free loan, 2 lakh का interest free loan under Pradhan Mantri Awas Yojana urban के तहत अप्रूव किया गया। किस स्टेट या यूटी ने? दिल्ली द्वारा किया गया, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर या फिर लद्दाख द्वारा? जल्दी से बताएं अगर आप किसी स्टूडेंट को पता है तो। इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका जम्मू कश्मीर हो जाएगा। अब आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि करंट से रिलेटेड भी चीज़ें आपको एग्जामिनर पूछ सकता है, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन आपको सिर्फ एक ही क्वेश्चन पूछा गया, क्या पता एम जी नरेगा से पूछा जा सकता है, क्या पता स्वच्छ भारत मिशन से पूछा जा सकता है, क्या पता Pradhan Mantri Awas Yojana से। इसलिए आपको इन तीन स्कीमों को इतना डिटेल में पढ़ना है। और हाँ, आपका एक टॉपिक और है पंचायत। पहले पहले तो आप क्या पढ़ते थे, पंचायती, पंचायती राज एक्ट J&K का 1989 वाला। अब आपको क्या दिया गया, पंचायती राज एक्ट भी दिया गया है। अब आपको दे दिया गया पंचायती राज रूल्स पढ़ने हैं आपको 1996, ठीक है। अब आपको ये दोनों टॉपिक पढ़ने हैं। आप खुद सोच सकते हो कि ये कितना बड़ा टॉपिक आपके लिए बन चुका है। पंचायती राज एक्ट तो आपको तो पढ़ना ही पढ़ना है, और 96 वाले रूल्स भी आपको पढ़ने हैं जो कि पंचायत के लिए बने हैं, नाइन्टी नाइन जे एंड के के लिए।
वो चीज़ें भी आपको पढ़नी है। अब मैं आपको बता दूं इस पंचायती राज रूल्स में कितने चैप्टर हैं, इलेवन चैप्टर हैं टोटल, इलेवन चैप्टर टोटल इसमें मेंशन है। अगर आप कहो तो इस रूल्स को, पंचायती राज रूल्स को हम डिटेल में एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगर आप बोलो कि इसकी वीडियो बनाई जाए तो मैं आपको बता दूं दो से तीन लेक्चर में इसको कवर करना पड़ेगा, ज़्यादा नहीं, दो से तीन क्वेश्चन। फिर MCQs करेंगे, क्या पता चीज़ें इसमें से एक ही पूछ ली जाए, क्या पता एक ही क्वेश्चन आ जाए। अब क्या पता सेंट्रल स्पॉन्सर स्कीम से आता है या किससे आता है, क्योंकि सिलेबस आपका बहुत ज़्यादा है बट आपकी जो वेटेज है वो बहुत ज़्यादा कम है, मार्क्स की वेटेज बहुत ज़्यादा कम है। ओके, तो इसलिए चीज़ों को लिमिटेड वे से उतना ही पढ़ो जितना एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है। अब ज़्यादा पूरा उतना राज एक्ट के रूल्स पढ़ने से इतना नहीं होगा, बट बेसिक बेसिक से ऊपर पढ़ सकते हो, ठीक है। तो उस गूगल से उसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। अब आपसे एक क्वेश्चन और पूछा रहा है कि which state UT has announce an affordable rental house scheme for the student under state A R H C, affordable renting house, ठीक है। ये वाली जो स्टेट अपनी कौन सी स्टेट है इनमें से, इस स्कीम के तहत कौन सी स्टेट ने स्टूडेंट के लिए रेंटल हाउस स्कीम के इसमें स्टूडेंट के लिए अनाउंस किए गए हैं हाउसिंग, मध्य प्रदेश के लिए, उत्तराखंड के लिए, उत्तर प्रदेश के लिए या फिर जम्मू कश्मीर के लिए? क्या राइट ऑप्शन आपका हो सकता है? तो उत्तर प्रदेश के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है, किसके द्वारा? सीएम आदित्यनाथ योगी द्वारा, ठीक है, जो कि चीफ मिनिस्टर हैं उत्तर प्रदेश के। यहाँ तक क्लियर हुआ? अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। The Ministry of Rural Development recently announced that under Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin A, the target has been achieved in the first phase of the scheme. First, इसके कितने फेजेस थे? इसके तीन फेजेस थे। फर्स्ट फेज में बोलता है कि इन्होंने कितना डेटा अचीव किया है, कितना इन्होंने मतलब कि उसकी कंस्ट्रक्शन अचीव की है, तो वो किया आपकी ninety two percent. Okay, first phase में ये तीन क्वेश्चन करंट से बन रहे थे, ठीक है, करंट के रिलेटेड क्वेश्चन थे, इसलिए आपको ज़रूरी समझा ये करवाना। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से आता है हमारा, on August ten union cabinet extended the Pradhan Mantri Awas Yojana till December. कब तक? कब तक इसको अगस्त यूनियन कैबिनेट ने एक्सटेंड कर दी गई है Pradhan Mantri Awas Yojana की डेट? दिसंबर कब तक की गई है? दिसंबर आपकी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक।
क्लियर है कंसेप्ट? क्लियर हो रहे हैं MCQs? ओके। अब यहाँ पे what is the main theme of Pradhan Mantri Awas Yojana? Pradhan Mantri Awas Yojana का मेन थीम क्या है? Housing for all urban peoples, housing to all by the twenty two by twenty twenty two तक, housing to all by twenty twenty by twenty twenty no. तो जो Pradhan Mantri Awas Yojana का था कि हर किसी के पास पक्का घर होगा। क्या होगा? पक्का घर होगा, ठीक है। हाउसिंग टू ऑल बाय 2022 तक, बट इस चीज़ को एक्सटेंड कर दिया अब 2024 तक, याद रखना इस चीज़ को। In which year Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin launch, ग्रामीण योजना ये लॉन्च कब की गई थी? अब आप पढ़ोगे, एक तो होती है Pradhan Mantri Awas Yojana अर्बन, एक है Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण। अब जो Pradhan Mantri Awas Yojana अर्बन है ये कब लॉन्च की गई और Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण ये कब लॉन्च की गई, इन दोनों का जो अलग-अलग टाइम है, डेट है, वो अलग है। ग्रामीण का अगर मैं बात करूँ तो फर्स्ट अप्रैल 2016 को, ओके, और अर्बन की बात करूँ तो ट्वेंटी फिफ्थ जून, ठीक है, 2015। Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin under which ministry, किस मिनिस्ट्री के अंदर ये चीज़ आती है? Ministry of rural development, ministry of urban development, ministry of housing and urban affairs, none. इस तरह से बच्चों जैसे क्वेश्चन ही एग्जामिनर पूछेगा, बट आपका कंसेप्ट क्लियर करने के लिए जो मैंने आपको फर्स्ट तीन क्वेश्चन करवाए ना, एग्जामिनर इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा। Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण जो है वो किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है? वो आती है ministry of housing and urban affairs के अंडर। Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण, सॉरी ग्रामीण वाली जो आती है रूरल डेवलपमेंट के अंदर आती है। अब जो अर्बन वाली है वो आती है आपकी ministry of housing and urban affairs के अंडर, ओके। अब बोलता है कि C L S S stand for, किस पे स्टैंड करता है? क्रेडिट लिंक सेवा स्कीम पर, क्रेडिट लिंक्ड सेवा स्कीम, क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी स्कीम और क्रेडिट लिंक्ड सुपीरियर स्कीम। किस स्कीम के तहत आता है L C L S S? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आता है आपका क्रेडिट लिंक्ड सेवा। यहाँ पे आपके लो इनकम ग्रुप हैं वो आते हैं, मिडिल इनकम ग्रुप और जो ई डब्ल्यू एस पर्सनैलिटीज़ हैं उनको भी मतलब ये चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी इनकी स्कीम की, यानी कि ये उनको दी जाएंगी जो लोग लोन लेना चाहते हैं, उनके जो इंटरेस्ट पे उनको सब्सिडी मिलेगी, ठीक है। अब क्या कैसा कितना सिस्टम है ये बाद की बात है, वो भी आपको अगर इसका थ्योरेटिकल पोर्शन पढ़ते हो तो वो चीज़ें भी ज़रूर पढ़ लेना।
अंगीकार लॉन्चिंग, अंगीकार जो है एक कंपैरिजन है, और लॉन्च कब हुआ? 29 अक्टूबर 2009 में। ये हुआ 29 अगस्त 2019 में। याद रखना, इंपॉर्टेंट डेट है इसको। और इसके अंदर भी कुछ चीज़ें थी जो कि उनको अजीब प्रोजेक्ट थे। Which app for rural housing which can directly by used by any P M A beneficiary, कौन, क्या नाम है उसका? आवास ऐप, योजना ऐप है, P M A Y A P के, आवास, पी एम आवास। क्या नाम है इस ऐप का? इसका नाम है आवास। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। होप सो यहाँ तक आपको ये MCQs यहाँ पे तक सभी के ठीक हुए हों अगर आपने ये कंसेप्ट पढ़ा है। अब मैं प्रधानमंत्री आवास के बारे में थोड़ी बहुत बातें करेंगे हम। अब यहाँ पे देखिए हम थोड़ी बहुत डिस्कशन कर लेते हैं, क्योंकि अगर हम चीज़ें पढ़ रहे हैं तो उनके बारे में हमें पता होना चाहिए। देखिए दोस्तों, पहले है Pradhan Mantri Awas Yojana. क्या चीज़ है ये? देखिए क्या हुआ कि 1957 में, अगर आप किसी बच्चे को ये लेक्चर स्किप करना है वो जा सकता है। 1957 में क्या हुआ, 5 ईयर प्लान हुआ, ठीक है। जब 1957 में 5 ईयर प्लान हुआ, उसमें एक बात बोली गई कि प्रधानमंत्री नेहरू जो थे उन्होंने एक रखा, जो उस टाइम के प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने क्या किया कि विलेज, विलेज हाउसिंग प्रोग्राम रखा। प्रोग्राम एक ऐसा, ये एक आप स्कीम कह सकते हो, कुछ भी मिशन कह सकते हो। इसको इन्होंने बोला कि ये लोन प्रोवाइड करेंगे लोगों को घर बनाने के लिए। कितने तक का? 5000 तक का। उस टाइम का 5000 बहुत होता था, ठीक है। ये कंसेप्ट क्लियर हुआ। फिर उसके बाद आपने एक चीज़ सुनी होगी, इंदिरा आवास योजना। इंदिरा आवास जो, जो योजना जो थी, इसमें क्या था कि ये प्रधानमंत्री जो राजीव गांधी थे 1985 में, उन्होंने क्या किया, पब्लिक हाउसिंग प्रोग्राम इंडिया में बूस्ट किया। उसमें क्या था, ये भी आपका एक हाउसिंग के रिलेटेड था, और उनका टारगेट था कि जो एससी और एसटी के जो लोग हैं, मिनॉरिटी हैं, उनको टारगेट, उनको इस चीज़ का, स्कीम का फ़ायदा दिया जाएगा। और रूरल हाउसिंग प्रोग्राम के लिए सबसे बेटर थी। प्रोग्राम जो था वो बीपीएल फैमिली पॉपुलेशन को भी कवर करने लग पड़ा इस तरह से। फिर उसके बाद इंदिरा आवास योजना थी, वो उसको रिकंस्ट्रक्ट, रिस्ट्रक्चर कर दिया गया। किसमें? Pradhan Mantri Awas Yojana में। किसमें कर दिया गया? इंदिरा आवास योजना को कर दिया कंस्ट्रक्ट किसमें? Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण में। याद रखना कब? फर्स्ट अप्रैल Two thousand five, sorry, two thousand sixteen में, 2016 को इंदिरा आवास योजना को रिकंस्ट्रक्ट। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंदिरा आवास योजना को कब किया गया। बाकी की जो पहले स्टोरी बताई वो इतनी नहीं इंपॉर्टेंट, क्योंकि आपको कोई 50 नंबर की जनरल नॉलेज नहीं पूछी जाएगी जो आपकी, जो आपको एक सेंट्रल स्पॉन्सर स्कीम के 3 स्कीम्स और एक्ट रूल्स दिए गए हैं उनमें से आपको 6 से 7 क्वेश्चन आएंगे। ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपका जैसे कि सिलेबस था, आ, क्या नाम था उसका, सब इंस्पेक्टर का, वैसा नहीं है, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है। फिर एक इनिशिएटिव चलाया गया Pradhan Mantri Awas Yojana में कि जो इसके 2 कंपोनेंट रखे गए। कितने कंपोनेंट रखे गए? दो। एक तो प्रधानमंत्री, Pradhan Mantri Awas Yojana अर्बन और दूसरा रखा गया Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण। ये 2 कंपोनेंट थे, फर्स्ट और सेकंड, ठीक है, ये 2 कंपोनेंट रखे गए थे। उसके बाद और इसके प्रधानमंत्री जो आवास योजना थी इसका टारगेट क्या था, इन दोनों का अगर मैं Pradhan Mantri Awas Yojana की बात करूं, इनका टारगेट था कि 2022 तक 31 मार्च तक सभी के जितने भी इंडिया में लोग हैं सभी के पक्के घर होंगे, यानी कि कच्चा घर किसी का भी नहीं होगा, ठीक है, ये इनका टारगेट था, बट वो अचीव नहीं हुआ। जैसे कि मैंने बोला 2024 तक इसको एक्सटेंड कर दिया गया। कोरोना का केसेस भी हुआ, बहुत सारी चीज़ें फेस करने को मिली हैं, तो इस चीज़ इसलिए चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। अब बात आती है कि Pradhan Mantri Awas Yojana क्या थी, Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण क्या थी। ये 1 अप्रैल 2016 को लॉन्च की गई। इसका ऑब्जेक्टिव था कि housing for all, housing for all, सबके लिए हाउसिंग होना चाहिए, ज़रूरी था, ठीक है। इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं। एक मेन मेन फैक्ट था कि Pradhan Mantri Awas Yojana का एम क्या था और इनका क्या था। बाकी इसमें चीज़ें वो यही हैं, टारगेट जो मैंने आपको बताया कि क्या क्या। अब मैं थोड़ी बहुत फेसेस की बात कर लेता हूँ। जो इनका फर्स्ट फेज था, क्योंकि पीरियड पूछ लिया जाता है, फर्स्ट फेज था जो इनका, जो उस टाइम का टाइम इन्होंने था, फेज़ 1 का जो टाइम था वो क्या था, फेज़ 1 का टाइम था 01 और 2015 स्टार्ट हुआ और एंड की जो इनकी डेट थी 03 01 2017, ये इनका फेज़ फर्स्ट था। फेज़ सेकंड में क्या था, कब से स्टार्ट हुआ, 2017 से, ख़त्म कब किया गया, 03 जनवरी 19 में, ठीक है। थर्ड फेज़ का पीरियड क्या रहा इनका, फेज़ 3 फेज़ थ्री में इनका जो टाइम था वो चार जनवरी दो हज़ार उन्नीस और एंड का पीरियड इन्होंने रखा गया तीन ये बाईस, बट अभी नहीं, फेज़ थ्री नहीं हुआ, ठीक है, फेज़ थ्री नहीं हुआ। अब इस चीज़ को एक्सटेंड कर दिया गया, चल रहा है ना। बस फेजेस की डेट को याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है। अब मैं एक चीज़ की और बात करूंगा जो मैंने आपको बोली कि प्रधानमंत्री आवास अर्बन, अर्बन योजना, इसके बारे में भी थोड़ी बहुत डिस्कशन होनी चाहिए कि ये ट्वेंटी फिफ्थ को जून दो हज़ार पंद्रह को लॉन्च की गई। कौन सी? प्रधानमंत्री P M A Y U, Pradhan Mantri Awas Yojana urban. इनका ये एम था कि प्रोवाइड करेंगे housing for all in urban areas में बाय ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक। अब इसको याद रखना है। इम्प्लीमेंट किसने किया? मिनिस्ट्री थी हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर, जिसको मैंने आपको करवा दी है। ओके, फिर उसके बाद था मेन चीज़, इसमें यही चीज़ें आती हैं। अब जैसे मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि ए आर एच एस की ए आर एच सी क्या चीज़ थी ये? ये थी अफोर्डेबल रेंटल हाउसिंग कम्प्लेक्सेस, यानी कि जो माइग्रेंट वर्कर्स होते हैं, अर्बन पोर होते हैं, जो कि स्टूडेंट्स हैं, उनको ये चीज़ स्कीम दी जाती है, जो कि पढ़ने के लिए जाते हैं ना, उनको ये स्कीम दी जाती है। तो ये किसने दी है? उत्तर प्रदेश ने दी है। ओके, याद रखना। एक चीज़ और लिख लो यहाँ पे, वेट, मैं इसको जूम करके यहाँ पे सेट कर दूँगा। चलिए, एक बात की गई हमने ए एन जी आई अंगीकार। अंगीकार एक कैंपेन था, ठीक है। इसमें था कि चेंज मैनेजमेंट को चेंजेस लाई जाएंगी। ये लॉन्च कब किया गया? ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त दो हज़ार उन्नीस को। याद रखना, मैंने ये डेट आपको बता भी दी है, ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त दो हज़ार उन्नीस को। पर फॉर्मली लॉन्च कब कर दिया गया इसको? इसको किया गया सेकेंड अक्टूबर को। क्यों? महात्मा गांधी का जन्मदिन होता है उस दिन, ठीक है ना, महात्मा गांधी जयंती होती है। ओके, इनका फोकस किस चीज़ पे था अंगीकार का? इनका फोकस था आपका कि ये एक वाटर प्रोवाइड कर सकें, एनर्जी प्रोवाइड कर सकें, conservation, water conservation, waste management manage कर सकें उसको, वेस्ट को, हेल्थ के लिए, सैनिटेशन के लिए, एंड वाटर के लिए, और एलपीजी के लिए, आयुष्मान भारत जो कार्ड आपके बने हैं अभी, और सोलर एनर्जी के लिए। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये ज़रूर लिख लीजिएगा, क्या पता पूछ लिया जाए किसी ना किसी एग्ज़ाम में पूछ लिया जाए, नॉलेज बेस्ट रहता है। ओके, तो ये था हमारा आज का Pradhan Mantri Awas Yojana। मैंने छोटा छोटा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है आपको बताए हैं, आप इसको डिटेल में पढ़ सकते हो, गूगल कीजिएगा इसके बारे में, क्योंकि ये बहुत ही हो जाएगा, क्योंकि ये हो गया कि छोटे स्तर के लिए बहुत सारा लड़ना स्टार्ट हो जाएंगे हम, ठीक है ना। इसको जल्दी से जितना हो सकता है एक आप, अ, टू द पॉइंट इसको, अ, करिएगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके करंट इवेंट्स जो भी हैं नोट कीजिएगा, क्योंकि करंट से ही रिलेटेड चीज़ें आपको पूछी जाएंगी, ठीक है। अब ये थोड़ी पूछेगा कि अंगीकार कब लॉन्च की गई, बाद में इसको फॉर्मली लॉन्च कब की गई, ये चीज़ें नहीं पूछेगा। वो चीज़ें पूछेगा फैक्चुअल, जो कि आपने पढ़ी भी होंगी, अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो, तो ज़रूर पूछेगा। अब ऐसे डेट डूट तो सभी याद रख के जाएंगे, रट्टा मार के जाएंगे, बट चीज़ें वही होंगी जो जिसने फैक्चुअल चीज़ें पढ़ी होंगी, ठीक है। फैक्चुअल चीज़ें ही एग्जामिनर पूछते हैं। तो गाइस कल के लिए रेडी रहिएगा, और कल हम करेंगे अपना मैथमेटिक्स का नेक्स्ट टॉपिक। अब टॉपिक डिसाइड नहीं है, जल्दी ही डिसाइड करके अब रेडी रहिएगा। फ्रैक्शन पे हम क्वेश्चन ला सकते हैं। तब तक के लिए bye bye and take care and God bless you to all of you. तो Reasoning का हमारा बहुत सारा कोर्स मैं आपको फिर से एक बार फिर से अनाउंस यहाँ पे कर देता हूँ। Reasoning का हमारा जो जितना कोर्स है वो कंप्लीट है VLW के लिए। अब बच्चों को कन्फ्यूज़न है कि क्लासिफिकेशन का सिर्फ एक ही पार्ट है क्या, जो रोल नंबर वाला। इसके गाइस तीन पार्ट हैं, मैचिंग के, मैचिंग के दो पार्ट हैं, इंडेक्सिंग के दो पार्ट हैं। इनको देखो, एक एक पार्ट नहीं है, मैंने कंप्लीट कंसेप्ट लिखा है, बट मैं नहीं चाहता था कि चीज़ें आपको ऐसी आ जाएं जो कि अनएक्सपेक्टेड हो। मैंने पूरे एंड से आपकी कोशिश की है कि आपको चीज़ें अच्छे से प्रोवाइड हो। So okay guys, bye bye and take care and God bless to all of you.